हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले लगभग सात से आठ लेटेस्ट इंपॉर्टेंट खबरें एंड उससे जुड़ी हुई अपडेट्स। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं gdp से रिलेटेड। यस, जैसे कि आज के दिन का पहला वीडियो भी आप लोगों ने देखा होगा कि मार्केट में अगर हम लोग माहौल की बात करें, ठीक है, तो टेम्पररी जो माहौल है वो थोड़ा सा ज़्यादा नेगेटिव माहौल देखने को मिल रहा है। बेयर वालों के लिए थोड़ा सा फेवरेबल माहौल होते हुए देखने को मिल रहा है। एंड ऐसे माहौल में जैसे मैंने आपको बोला था कि हर जगह पे नेगेटिविटी देखने को मिले, तो चलिए चेक कर, कर ही लेंगे। आज के दिन साढ़े पाँच पौने छः बजे के आसपास हमारे देश का gdp का डेटा सामने आ जाएगा। सो वो डेटा सामने आ चुका है एंड वो डेटा कैसा रहेगा वो देख लेते हैं। तो 7.7% का gdp फोरकास्ट किया गया था एक्सपेक्टेशन, ठीक है। हमारा जो हमेशा Q1 का जो gdp रहता है ना वो ज़्यादा ही देखने को मिल जाता है। सो हकीकत में कितना आया 7.8%, मतलब हम कह सकते हैं कि अनुमान से थोड़ा बेटर भी नज़र यहाँ पे आ रहा है। सो चलिए यहाँ पे इतने सारे नेगेटिव पॉइंट्स देखने को मिले, उसमें एटलीस्ट एक छोटा सा पॉजिटिव पॉइंट देखने को यहाँ पे मिला है। तो क्या इसके चलते बाजार में एकदम धूम धड़ाकेदार तेजी आ जाएगी? चांसेस इसके कम है, क्योंकि सबसे मेजर पॉइंट क्या है मार्केट के लिए, सबसे बड़ा जो सरदर्द होता है दोस्तों वो होता है इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन जब नीचे आएगा ना, मार्केट उसको सेलिब्रेट करता है, ठीक है। क्यों? इसके पीछे का लॉजिक बहुत ही सिंपल है। जितना इन्फ्लेशन कूल डाउन हो जाएगा ना, कूल डाउन मतलब क्या, रेंज होता है दो से लेके चार परसेंट तक, या फिर टॉलरेंस लेवल आप बोल सकते हो यहाँ पे, और छः तक भी यहाँ पे पकड़ सकते हो। बट दो से चार के बीच में रहेगा ना इन्फ्लेशन, उसको हेल्दी इन्फ्लेशन माना जाता है। दो से नीचे भी जाना नहीं चाहिए, वरना जिम्बाब्वे बन जाएंगे हम लोग, ठीक है, कुछ वैल्यू ही नहीं रहेगी चीज़ों की। और छः के ऊपर भी ज़्यादा ज़्यादा अगर टिकता रहेगा तो भी दिक्कतें हो जाएगी, ठीक है। सो इसी के बीच में जब इन्फ्लेशन रहता है दो से लेके चार तक या फिर दो से लेके छः तक, तो उसको हेल्दी इन्फ्लेशन माना जाता है। एंड दो से चार में जितना ज़्यादा ये टाइम स्पेंड करेगा, आरबीआई के हाथ खुल जाते हैं कि चलो रेट कट कर दो करके, और रेट कट हो जाता है तो फिर मार्केट में पैसों की बारिश हो जाती है एंड मार्केट ऊपर जाना स्टार्ट यहाँ पे हो जाता है, ठीक है। सो उसी चीज़ का हम लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि कब होगा करके, बट फिलहाल तो इन्फ्लेशन 7.44 चल रहा है, ठीक है। तो gdp का डेटा डेफिनेटली अच्छा आया है, और भी अच्छा आना चाहिए, डेफिनेटली अच्छा आना चाहिए, बट इन्फ्लेशन ये मेजर प्रॉब्लम है। इन्फ्लेशन अगर नीचे आ गया ना दोस्तों, ये फिलहाल फसाद की जड़ बन चुका है, तो बहुत कुछ जो प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रहे हैं वो सॉर्ट आउट यहाँ पे हो सकते हैं। देन दोस्तों हम लोग बात करेंगे हमारे ये एक favourite stock mtar technology. Yes, mtar tech एक बहुत ही शानदार कंपनी है, ठीक है, कोई रिकमेंडेशन नहीं होता है, बट येस ये जो कंपनी है दोस्तों, बीच में मैंने वीडियो भी बनाया था कि इसरो के जो अलग अलग प्रोजेक्ट्स भी देखने को यहाँ पे हम लोग को देखने को मिल जाते हैं। चंद्रयान थ्री के भी सक्सेस की बात करें, इसमें भी इस कंपनी का योगदान था, ठीक है। हर कोई कंपनी अपने अपने हिसाब से यहाँ पे योगदान देती रहती है। एंड mtar टेक की अगर हम लोग बात करें तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से कंपनी के जितने भी पैरामीटर्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि मैं बार बार कहता हूँ कि ये कंपनी खास करके क्लीन एनर्जी, ये इनकी मेजर रोजी रोटी है, पचास परसेंट इनकम तो यही से होती है। देन डिफेंस, स्पेस, एरोस्पेस की बात करें, इंजीनियरिंग की बात करें, I know ये रिपीटेशन में करते रहता हूँ ताकि उसी के चलते आपको एटलीस्ट समझ में आना चाहिए कि इसका बिजनेस क्या है करके, ठीक है। तो इसमें ये कंपनी काम करते हुए देखने को मिल जाते हैं। एंड इनके क्लाइंट्स तो आपको पता ही है, ब्लूम एनर्जी की बात करें, राफेल की बात करें, डीआरडीओ की बात करें, एचएल की बात करें, बीडीएल की बात करें, टाटा की बात करें, जनरल इलेक्ट्रिक की बात करें, उसी के साथ बालाजी अमाइंस की बात करें तो बहुत सारे बड़े बड़े क्लाइंट्स देखने को मिल जाते हैं इंक्लूडिंग इसरो। सो बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस दे रहा है। ठीक है, ये सात परसेंट देख कर नहीं जाना चाहिए, ठीक है, आपको कंपनी का बिजनेस देखना आना चाहिए। कल के दिन वॉरेन बफे जी का बर्थडे था, मैंने आप लोगों को यही बताया था कि वॉरेन बफे जी ने भी एक कोट में यही बोला है कि शेयर को इसीलिए ना खरीदो कि उसका प्राइस ऊपर जा रहा है करके, ठीक है, प्राइस आज ऊपर है कल नीचे आ सकता है, वो बिजनेस आपको अच्छा लगना चाहिए, तब आप उसमें गिरावट में भी टिक पाओगे। वरना आपने देखा है बहुत सारे लोग शेयर तो खरीदते हैं बट जैसे ही वो नीचे आ जाता है सरेंडर कर देते हैं। क्यों? क्योंकि उनको शेयर के बिजनेस में कोई इंटरेस्ट नहीं है कि ये कंपनी आगे कितनी बड़ी बन सकती है करके। They only interested in what, yes, कि 2500 का शेयर 3000 जा रहा है ना, अच्छा इसीलिए खरीद लो, 3000 का वापस 2500 आया तो खराब हो गया। तो ऐसा नहीं करना है। अगर आप एक इन्वेस्टर हो तो ठीक है, ट्रेडिंग एक अलग एक्टिविटी होती है, वहाँ पे शॉर्ट टर्म के हिसाब से चलना पड़ता है, बट अगर आप इन्वेस्टमेंट के हिसाब से जाते हो लंबी पारी खेलनी पड़ती है, लॉस में पोजीशंस होल्ड करने पड़ते हैं, एंड अगर वो कंपनी का बिजनेस जेन्युइनली अच्छा है तो आपको रिवॉर्ड मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। mtar से रिलेटेड एक ही डाउट लोगों को बार बार सताता है, वो होता है प्रमोटर की होल्डिंग लगातार कम हो रही है। बट जैसे मैंने हमेशा आप लोगों को सिखाया कि अगर प्रमोटर की होल्डिंग कम हो रही है एंड पब्लिक को माल चिपकाया जा रहा है तो फिर डरने की बात है। बट यहाँ पे आप देख सकते हैं इंस्टीट्यूशंस यहाँ पे पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो ज़्यादा डरने की जरूरत यहाँ पे नहीं है। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे Motherson Sumi Wiring India Limited. Yes, पहले मदरसन सुमी मतलब एक अलग कंपनी हुआ करती थी, फिर उसका इंटरनेशनल अलग हो गया एंड वायरिंग अलग हो गया, ठीक है। तो ये भी कंपनी बहुत सारे लोग ब्लाइंडली खरीदने के लिए पीछे भागते हैं क्योंकि सस्ता पाँच मतलब पचास साठ का स्टॉक देखने को मिल जाता है, आज चार साढ़े चार परसेंट भागा है, ठीक है। कंपनी इंटरेस्टिंग कंपनी है, बट येस ऑटो एंसिलरी में अगर देखा गया तो बहुत सारे आप लोगों को अलग अलग टाइप की कंपनियां देखने को भी मिल जाती है। सो मदरसन में अगर आपको जाना ही है दोस्तों तो एक पॉइंट मैंने जो हमेशा रिपीट कर करके आपके दिमाग में फिट किया है, येस, कि ये कंपनी का जो बिजनेस है आप लोगों को ग्लोबल लेवल पर इनका प्रेजेंस बहुत कुछ देखने को मिल जाता है। सो वहाँ पे आपको ध्यान रखना पड़ेगा, तभी जाके आपको ये सारी चीज़ों को अच्छा खासा कवर करने का मौका यहाँ पे मिल जाएगा। ऐसा नहीं कि बस रैंडमली पैसा लगा दिया करके, रैंडमली पैसा लगाने में कोई रॉकेट साइंस की बात नहीं है, कल मार्केट खुल जाएगा आप लगा दोगे, उसके बाद असली कहानी स्टार्ट हो जाती है। तो बिजनेस के हिसाब से आप लोगों ने यहाँ पे चीज़ों को अच्छी तरीके से स्टडी करना चाहिए करके, ठीक है। किसी ने कमेंट भी किया था, सर आपने जैसे बोला ना कि ग्लोबल लेवल पर इतने सारे देश में फैला हुआ है, मैंने स्टडी करने की कोशिश की तो दिमाग चकरा गया कि इतने सारे देश में ये कंपनी काम कर रही है, इसको हम लोग कैसे कंट्रोल करें, मतलब स्टडी पर्पज़ के लिए। तो यही तो पॉइंट मैं आपको समझा रहा हूँ कि बहुत टफ बन जाता है यहाँ पे इन चीज़ों को ट्रैक करना कि कहाँ से कौन सी खबर निकल कर आ रही है करके, तो ये पॉइंट हमें पता होना चाहिए। iex की बात करें, अभी तक वही वैसी एक दायरे में घूम रहा है, जब खबर आएगी तभी हम लोग यहाँ पे देख पाएंगे, बट येस रोज़ उसको चेक करना यहाँ पे पड़ता है। RVNL की बात करें, रेलवे सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनी, इंडिया की ग्रोथ स्टोरी बहुत ही कमाल की आप सभी लोगों को पता ही है, तो उसमें रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर का काम तो अच्छा यहाँ पे होना ही होना है। तो जैसे कि आपको पता ही है RVNL भी एक सबसे बड़ा बेस्ट स्टॉक है यहाँ पे इन्वेस्टर को बताने के लिए कि पेशेंस की वैल्यू क्या होती है करके। ढाई ढाई साल तक स्टॉक कुछ भी नहीं चला, लिटरल लोगों ने लॉस में अपने पोजीशंस होल्ड किए, बट फाइनली जब भागा तो आप चेक कर सकते हैं पाँच सौ पाँच सौ परसेंट के रिटर्न्स बनते हुए देखने को मिले हैं। सो अच्छे कंपनी में जाओगे ना दोस्तों, कभी-कभी होता है सक्सेस मिलने के लिए भी लेट लगता है बट चल जाता है। सो RVNL देखा गया तो ये कोई इसकी कहानी खत्म नहीं है, इसकी तो कहानी जस्ट शुरू हुई है, बट अगर आप लंबी अवधि के लिए यहाँ पे खेलना चाहते हो तो ज़रूर इस कंपनी को स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे happiest mind technology, yes happiest mind आज का दिन इसका परफॉर्मेंस थोड़ा हैप्पी हैप्पी देखने को मिला था, दो सवा दो परसेंट की तेजी देखने को यहाँ पे मिली है। अशोक सूता जी आप सभी लोगों को पता है इस कंपनी को यहाँ पे चलाते हैं। एंड उनका बैकग्राउंड की अगर हम लोग बात करें, विप्रो की बात करें, माइंडट्री की बात करें, तो बहुत बड़े कंपनी वो बन चुके हैं। तो इसीलिए happiest माइंड भी बहुत बड़ी कंपनी बनेगी। हर किसी को इसी एक चीज़ के चलते उम्मीद देखने को यहाँ पे मिल रही है। बट फिलहाल आपको पता ही है कि आईटी सेक्टर वाले स्टॉक्स से रिलेटेड इशूज़ क्या है। यस, कि इनका जो बिजनेस है वो हमें अमेरिका देन यूरोपियन कंट्रीज़ जो देखने को मिल जाते हैं, वैसे ही इनको ज़्यादा बिजनेस मिलते हुए देखने को मिल जाता है। एंड वहाँ पे थोड़ा स्लो डाउन चल रहा है, रिसेशन चल रहा है, ये इसको डाउनग्रेड कर रहा है, उसको डाउनग्रेड कर रहा है, तो इसके चलते थोड़ा सा नर्वसनेस वाला पैटर्न बनते हुए देखने को मिल रहा है। बट इसके चलते कोई दुनिया खत्म नहीं हो जाती है। जैसे मैंने कहा ये एक्सटर्नल इशू है। अगर happiest माइंड वहाँ पे काम करती है, अगर smkc भी मान लीजिए आईटी कंपनी है, ठीक है, तो वो भी वहाँ पे काम करती होगी, तो हमें भी थोड़ा बहुत उसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। तो एक्सटर्नल इशू के चलते कभी डरने की जरूरत नहीं होती है। हाँ, इंटरनल इशू के चलते थोड़ा सा हम लोगों ने कॉशियस यहाँ पे होना होता है। सो ये चीज़ें यहाँ पे चलती रहती है। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे दोस्तों Bombay stock exchange limited. Yes, BSE limited की अगर हम लोग बात करें, दमदार तेज़ी देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। BSE की अगर हम बात करें तो हम सभी लोगों को पता ही है, इस ये चार्ट पैटर्न भी हम लोगों को मार्केट का चार्ट पैटर्न के ही हिसाब से चीज़ें याद दिलाता है। अगर ये स्टॉक ऐसा नीचे नीचे चल रहा है तो समझ लेना कि निफ्टी भी थोड़ा ऐसा ही कुछ रोते रोते चल रहा है। अगर ये चार्ट पैटर्न रॉकेट की तरह भाग रहा है, मतलब समझ लेना कि निफ्टी भी बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से भाग रहा है, जो कि बुल रन देखने को मिला था। फिर बुल रन खत्म हुआ, नीचे आया तो समझ लेना कि ये स्टॉक भी नीचे आ रहा है एंड ये स्टॉक भी कम कर रहा है, मतलब समझ लेना निफ्टी अपने टॉप लेवल पर वापस जा रहा है। ये थियरी में हमेशा आप लोगों को बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, देन उसी के साथ CDSL, इसमें ये सिखा चुका हूँ। तो यही चीज़ हम लोग को बार बार देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो रिस्की टाइप की कंपनी, छोटी company, small cap mid size की कंपनी है, बट येस ओवरऑल इनका जो परफॉर्मेंस है बहुत शानदार देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड देखा गया तो बहुत सारे लोग यहाँ पे ट्रेडिंग करते हैं, इन्वेस्टमेंट करते हैं, इसके चलते इन कंपनीज को अच्छी खासी फीस भी यहाँ पे मिलती है। इसी चीज़ के चलते आने वाले इनके नंबर्स इंप्रूव हो सकते हैं। इसी प्रकार के रिपोर्ट्स के चलते ये स्टॉक हम लोग को भागते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। सिर्फ भाग रहा है इसीलिए खरीदोगे, स्टूपिड डिसीजन। ऐसे तो कल के दिन भी 10 कोई ना कोई स्टॉक भागने वाले हैं तो उसमें जाना पड़ेगा। फिर परसों किसी स्टॉक में देखा गया, ठीक है, मार्केट क्लोज रहेगा, बट मंडे के दिन की बात करें तभी कोई और स्टॉक भागेंगे तो उसमें फिर चलोगे। तो ऐसा तेज़ी के पीछे नहीं भागना होता है। कंपनी का बिजनेस अगर आपको लगता है कि मीनिंगफुल है तो फिर आप चाहो तो वहाँ पे इन्वेस्टमेंट के हिसाब से विचार कर सकते हो। ksolves की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ठीक है, सर्किट के बाद अभी आज हम लोग को थोड़ा सा ये ओपन होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। तो ये भी रिस्की टाइप की कंपनी है, तो ये प्रॉपरली स्टडी करना चाहिए। ऐसा नहीं कि ज़्यादा सोशल मीडिया के ऊपर इन स्टॉक्स की बात हो रही है तो इसलिए आप भी ब्लाइंडली जाओ करके। हाँ, अगर आपको लगता है कि ये कंपनी के बिजनेस में दम है करके, then go for it, but सिर्फ यहाँ पे ऊपर ऊपर से चीज़ें स्टडी करके जाओगे तो फिर रिस्की हो सकता है। suzlon एनर्जी की बात करें, ठीक है, आज के दिन पाँच परसेंट गिरा है, कोई बात नहीं, इतनी गजब की तेज़ी के बाद गिरावट होना एक नॉर्मल सी यहाँ पे बात है। बट येस, ये एक पॉइंट आप लोगों ने जरूर बार बार चेक करके रखना चाहिए कि जो बड़े प्लेयर ने यहाँ पे बड़ा पैसा यहाँ पे इन्वेस्ट किया है, ठीक है, इसी चीज़ के चलते ज़्यादा एनर्जी हम लोग को इसमें आती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो उसके ऊपर आप लोगों का फोकस रहना चाहिए कि अगर वो अपनी पोजीशंस को कम कर रहे हैं तो आपने भी थोड़ा बहुत सावधान यहाँ पे रहना चाहिए। देन हम लोग बात करेंगे दोस्तों आज का दिन का थोड़ा सा मिस्टीरियस स्टॉक, मतलब relaxo फुटवेयर की बात करें, अलग अलग जगह पे आप लोगों को इसके अलग अलग प्राइस देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे। कहीं पे आप लोगों को ये एट एटी फाइव पे देखने को मिल रहा है, कहीं पे आपको ये नाइन जीरो नाइन पे देखने को मिल जाएगा। अलग अलग जो हमारे जो ऐप्स रहते हैं वहाँ पे अगर आप चेक करोगे तो कुछ और ही अमाउंट्स हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। एंड आखिरी क्षण के ऊपर भी अगर आप चेक करोगे तो अजीब अजीब टाइप की हम लोग को यहाँ पे ज़बरदस्त यहाँ पे ट्रेडिंग पोजीशंस यहाँ पे बनती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही थे।
सो दोस्तों बेसिकली देखा गया तो इस प्रकार के जो गैप्स यहाँ पे क्रिएट होते हैं वो ज़्यादा देर तक टिकते नहीं। यूजुअली हम लोग को शायद से कल के दिन ही ये सारी चीज़ें एडजस्ट भी होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। सो आप चाहो तो इस हिसाब से इस स्टॉक को क्या कर सकते हो, अपने रडार के ऊपर यहाँ पे रख सकते हो। एकदम मार्केट क्लोज होने से पहले ही हम लोग को बड़े बड़े पोजीशन यहाँ पे प्लस माइनस होते हुए देखने को मिले। इसके चलते ये थोड़ा बहुत गैप हम लोग को क्रिएट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। ये भी देखना पड़ेगा कोई टेक्निकल ग्लिच भी तो नहीं है करके, क्योंकि ऐसे भी बहुत सारी चीज़ें हम लोग को मार्केट में होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाती है। हाँ, बट अगर ये चीज़ें वैसी भी हो, आने वाले समय में आप लोगों को ये सारी चीज़ें नॉर्मलाइज होते हुए देखने को मिल जाएगी, शायद से कल के दिन ही देखने को मिल जाएगी। सो इस चीज़ के चलते आप चाहो तो इसको भी फोकस में यहाँ पे रख सकते हो। इसके चलते कोई एज ए इन्वेस्टर हम लोग को ज़्यादा कोई फर्क पड़ता है नहीं। देन हम लोग बात करेंगे J F S, yes Jio financial services से रिलेटेड कोई ना कोई अपडेट आता रहता है। तो कल के दिन की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ठीक है, तो JFS हम लोग को अभी फर्स्ट सितंबर से, ठीक है, इंडेक्स जो हम लोग को देखने को मिल जाता था BSE की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो उसको अभी टाटा बाय बाय बोलते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाले। सिमिलर वे हम लोग को निफ्टी की भी अगर हम लोग बात करें तो उससे भी हम लोग को ये आने वाले समय में अभी टाटा बाय बाय होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगा, क्योंकि इसके पीछे का लॉजिक भी मैंने आप लोगों को बताया था कि जब तक ये सर्किट लगते रहते हैं ना, जब भी ऐसा डीमर्ज होने के बाद, तो तब तक वो इंडेक्स में उसको यहाँ पे रखना पड़ता है। सो ठीक है, इतना तो हम लोग कह सकते हैं कि BSE इंडेक्स है, मतलब सेंसेक्स से तो हम लोग की इसकी छुट्टी होते हुए देखने को मिलेगा। अभी निफ्टी से कब होता है तो एनएसई इससे रिलेटेड कुछ ना कुछ अपडेट अगर दे देगा उसके बाद हम लोग को पता चल जाएगा। ये जस्ट एक फॉर्मेलिटी का खेल है, एक दो दिन आगे पीछे चीज़ें देखने को मिल जाएगी। देन हम लोग बात करेंगे दोस्तों IRFC के बारे में। सो IRFC की बात करें तो येस, OFS की खबर आएगी आएगी, ऐसे बहुत सारे रिपोर्ट के जरिए खबरें सामने है। उसके बाद ही हम लोग को स्टॉक गिरते हुए देखने को यहाँ पे मिला है, ठीक है। उसके बाद वापस थोड़ा बहुत कम करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। बट ओवरऑल अगर देखा गया तो स्टॉक बहुत ही शानदार स्टॉक है, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता ही है। ये इन्वेस्टमेंट के हिसाब से यहाँ पे मैं बात करूँ, कोई रिकमेंडेशन नहीं है, आप सभी लोगों को पता ही है। आप चाहो तो इस कंपनी को स्टडी कर सकते हो। इसमें सबसे बड़े दो एडवांटेज रहते हैं कि ना तो इनके ऊपर कोई टैक्स का झमेला है और ना ही इनके ऊपर कोई एनपीए का टेंशन है, क्योंकि सरकार बैक गारंटीज यहाँ पे रहती है, फाइनेंसेस प्रोवाइड करते हैं और रेलवेज को ही देते हैं। सो अल्टीमेटली तो पैसा अगर देखा गया तो वैसे तो सिक्योर्ड ही है करके, तो एक एडवांटेज हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। अभी OFS कब आएगा सर, OFS कब आएगा तो ये भाई किसी को पता होता नहीं है, ठीक है। जैसे मैंने बार बार आप लोगों को बोला है कि OFS अगर आएगा, मुझे पता है सर एग्जैक्टली डेट ये है वो है, तो भाई उसको <laughs> इनसाइडर ट्रेडिंग बोलते हैं, अंदर जाओगे करके, ठीक है। तो ये आप अनुमान लगा सकते हो कि भाई इतना इतना इनका शेयर होल्डिंग पैटर्न 75% से ऊपर देखने को मिल रहा है, तीन साल कंप्लीट होने को आ रहे हैं, तो जैसे जैसे वो पीरियड नैरो होते चला जाएगा तो आप मोर एंड मोर एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जल्द से जल्द OFS आ जाए करके, ठीक है। सो ओवरऑल देखा गया तो OFS आना मतलब कोई गलत बात नहीं कि कंपनी बर्बाद हो गई ये हो गई करके। तो हाँ, टेम्पररी बेसिस के हिसाब से थोड़ा सा स्टॉक डिस्काउंट के हिसाब से नीचे चला जाता है, वो एक चीज़ देखने को मिल जाती है। बट वापस अगर कंपनी अच्छी है तो कम बैक करते हुए देखने को मिल जाएगी। HL में भी तो OFS आया था, कौन सी कंपनी बर्बाद होगी, आज आप देख सकते हैं स्टॉक कहाँ से कहाँ आगे निकल जा चुका है। तो ठीक है दोस्तों, जितने भी छोटे मोटे अपडेट्स है सारे मैंने कवर कर लिए। वीडियो अच्छा लगे तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हैं। demat अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पच्चीस वीडियो की लिस्ट भी आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया प्रॉपरली कमेंट में मेंशन कर देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएंगे, ताकि आप शेयर बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our video, तब तक के लिए बाय बाय।